हेलो एन नमास्ते व्रीवन मान इले सा फेरीपनी आईशाएगोशू मेरो यूटुब चैनल मा एवटा नया वीडियो लिहेरा ओले आमिले वाटर रिसोर्स इंजिनियरिंग सीरिस कॉंटिनीव वार्देशाँ चैप्टर वन साकीशाएगोशा आज वाटा हमिले चैप्टर टु इस्टार्ट करने शूँँँँँँद चैप्टर टु मा रहेखोशा याम्रो वाटर रिकार्मेंट so chapter 2 मां हमिले पर्णु बने कुरा की के सन बने crop season, crop types, base period, core period and core depth crop period बनु and then delta and duty, duty-delta relationship factors affecting duty, water requirements of different crops so योजन हम्रों सीरीज रहे को सा water resource engineering को, this series is strictly based on the syllabus of class 10 old course and class 9 new course so class 10 को एस पाली को जन SE exam हुने सा त्यो पुराने course मां हुने सा, रा class 9 मा पनी water resource engineering add गर ये को सा, तरा course syllabus नहीं सेम रहा को सा हाली आम्रों specification grid question pattern ची फरागुन सा and next year वाटा class 10 को पनी question pattern same हुने सा, तरा class 10 मा next year वाटा water resources engineering हुने साइदा, हस्ता हुँ आम्रों स्टार्ट करूं आम्रों content वाटा, so number one मा पहला था आम्रों इंट्रोडक्शन हेरूं इंट्रोडक्शन सा बंदा पहले, आम्रों chapter को नाम के हुँ, water requirement, water requirement, water को water requirement of the crop is defined as the total quantity and the mode of water required for a crop from the time it is sown to the time it is harvested जती वेला हामीले फिल्ट तयार गर्छों कुने पनी crop रोप ना लाए, so field तयार गर्णू देखी लिएर, जती वेला सम्हा crop लाए harvest गरिंचा, that is, water requirement of the crop is defined as the total quantity and the mode of water required for a crop from the time it is sown to the time it is harvested सोन वाने को रोप ने टाइम है, the time it is sown वाने को जुन बेला यो रोप इन्छ, to the time it is harvested, जुन बेला से काट इन्छ the water requirement varies from one crop to another and also with the agricultural land, सप़े crops को जुन पानी को requirement हुन्छ, पानी को demand हुन्छ, एक यी टाइप को उंग देना, कुनेये क्रोप लाई धेरही पाणी चाहियो, कुनेये क्रोप लाई iende थेरही पाणी चाहियो, तेसरी नाइ HOW annoyed agricultural land हमिले क शतो land मा almost crop Frage का INFर 죄송, तेसर्मा पनीड गर्षा water को demand, कुनेये कुनी लाई थेरही पानी चाहियो , तेसर्मा पनीडै ड़शा की water requirement कुस्त हुन्छ सबनेगा, every crop planted demands a certain amount of water at certain intervals of time throughout their growth period, हामेले जत्ती पनी crops रोपे का हन्सा, उनी अरलाई कही कही time interval मा वनना ले, कही कही समय पसी, कही कही मात्रा मा उनी अरलाई पानी चाहिन छा, उनी अरलाई पानी डिमांड गर्शन, कही को लागी तो उनी अरलाई को आपनो ग्रोथ को लागी, if this demand is made by rainfall at a sufficient amount then there is no requirement of irrigation water, if not irrigation is necessary to meet demand of the crops सो बिसिकली यहां के वनना खोजी को छाओ हने, जत्ती पनी crops हामेले रोपने गर्शन, क्यों सब्वे crops लाई कही कही समय मा, that is कही कही समय अंदरा, उनी हर लाई कही कही मात्रामा पानी चाहिए अपर सब्वे crops त्योँ, crop को water demand पुरा गरनना लाए, water requirement meet गरनना लाए हमिले, irrigation गरननु करेो अब त्यसए को बारे मां हमिले, different types of crops अरुप को बारे मां पट्षों, different season हरुप को बारे मां पट्षों कसलाइद देरही पानी चाहिएो कसलाइद फोरही पानी चाहिएो त्यो सब भईकुरा आमिले यही देख मा हैड़े शो सडी यही चाप्तर मा हैड़ेश में फैक्ट अब हम्रों फर्स्स टॉपिक रहको साँ, क्रॉप सीजन, इंटरदक्शन दा आइड एरी सक्यों, अब हम्री लेएर साँ, क्रॉप सीजन पहले याँ एक चेटी थेोरी परण तो थेोरी की गिलेखे को साँ, अब क्रॉप सीजन वन्ना लेखे वन्ने को साँ अने मानू, एवरा द्रॉइं बाटब को चुण ला, हैं वसे लेखे WIL çaएं मुञ को साँ है, did you take a time scenario से आप ।्यमेर से यह अनुरूम, मिय आपीज की टार लीखे अ ह। ता मुंद ओर्ण तो, October, November, December, January, February and March अब यहां क्रॉप सीजन के बने को सह बने जस्ते हामिले कुने यह पर्टिकुलर टाइप को क्रॉप मानव हामिले धान अथा चावल कुने पनी क्रॉप हामिले के गरेवता यो पर्टिकुलर सीजन मा रोपियों बने अब धान को खेती गरेवता अब धान को खेती गरेवता अब धान को खेती गरेवता यो सीजन को बहाएता धान को सीजन बहाएता तेसे गरी अब हामिले वीट को सीजन को कुरा गर्शो बहने मानव माईले वीट लाए सेप्टेम्बर देखी लिए र जैन्वरी सम्भाए यो बीच मां सेप्टेम्बर मां मही ले रोपे कोचु जैन्वरी मां मही ले काटी दिए यह उटा पर्टिकुलर सीजन माट, that is September to January, मही लिए के रोपे कोशु यहाँ, भीट रोपे कोशु, यह जुन सीजन भाखो सह, यह को सीजन भाखो सह, भीट को सीजन भाखो सह, तेसे गरी April देखी, July सम्म, मही लिए के रोपे कोशु थे, rice रोपे कोशु यहाँ, R भनूं, यहाँ, W भनूं, so, the period during which some particular types of crop can be grown every year, हर एक बर्शा के हो देशा ता, April देखी लिए र, July माँ चेही, हामिले, rice को खेती गर देशाओ, so, त्यो, पेरिएट लाईची, के बनी देशा, वाने, crop season बनी देशा, अब कुन crop ता, rice crop, यहाँ, हमिले, rice crop रोपे का सह, so, यह कोश क सीजन बायो, rice को सीजन बायो, तैसे गरी, September देखी लिए, January सम्मा, हमिले, हर एक बर्शा के रोपने गरे का सह, so, योजन crop season सह, यह कोश को सीजन बायो, वीट को सीजन बायो, so, simple, अब फेरी हामी सांगा यही आ रोउंत, there are two main crop season, namely ravi and karif, हामी सांगा दड़इटा crop season होनसा, main season होनसी तिनटा सा, तर अहले चिए रोपין season को कुरागौ अगौन होगने होँ आशा, ravi season and karif season, इसेढ़े दिधा मेन सीजन को कुरागान है वनीचे, रभी सीजन और खरीब सीजन, the crops grown during this crop seasons are designated as रभी crops and खरीब crops respectively. यदि हाय मिले रभी सीजन मा कुने पनी crops ग्रोप्स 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 वनीचे रभी क्रोप्स वनीचे, रखरीब सीजन मा ग्रोप्स वनीचे, खरीब क रभी क्रोप्स लाई विंटर क्रोप्स पनी वनी चा। किना वनी हामीले खास मां विंटर सीजन मां रोपने गर सो। लए यहां रभी क्रोप्स स्टार्ट्स फ्रम 1st October and ends on 31st March यह जन अक्टूबर सो अक्टूबर को 1st बाट यह उड़ा सीजन स्टार्ट बायो। जरुड़ी साहिना कि 1st बाट नहीं हुन्छा। यह एवटा हामीलाई डेट यह दिएको सा वनाले त्यों सेजन मां आमीले रोपने गर सो हुआने रहा। अब डेटलाइन तेही यह वनने साहिना। है। सो 1st अक्टूबर बाट यह उड़ा सेजन सुरूब हायो। रका समगायो। मार्च समगायो। 31st मार्च समग। सो यह बीच मां जत्ती पनी क्रॉप्स हामीले। है। अब यहां यहां बाट हामीले क्रॉप्स रोपेगो। यहां आयरा हामीले क्रॉप्स काटेगो। सो यह बीच मां जत्ती पनी खेती भाएको छा। जत्ती पनी क्रॉप्स हामीले ग्रोव गरेका साह। त्यों सब्वाई क्रॉप्स लाइके वननीन छा वने। रभी क्रॉप्स बनी छा जासलाय महीले आर ले दिनोट करे कोईले देखी 1st October मा रोगने यहरो 31st October मा हार्वेस्ट गरने जरुडी सही ना कि डेटलाइन ते ही उन्छा त्यों यहोटा हाम्रो टेंटिटिव डेट दिये को सक्या त्यों 20 माएको जत्ती पनी क्रॉप्स अन सब 30th September यह 1st April मा चही महीले क्रॉप्स अर उडोपे र 31st September मा चही महीले की गरे ता तेलाइ हार्वेस्ट गरे तो यह बीच मा जत्ती पनी क्रॉप्स हामिले ग्रोव गरे का चाहूं तेस्तो क्रॉप्स लाए नाम दियो खरीफ क्रॉप्स अब यहां आरूंता रभी क्रॉप्स अरुप्स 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 अरु अब आप सकता आनुसा टाइम भेराई पनी उना सक्षा पानी को एवेलिटले पनी फ़रग पार्शा कस्तो क्लाइमेट सा किसले पनी फ़रग पार्शा चेंज बहीरान चात्यों खरीफ परफज रिक उयरेपारई ऑग और थीटी टंडुटी फहरा रिपी क्रपिश्या मानम युजन रभी क्रपश भर लाए एक्स अमाउंट सा उपण उवाटर साईयो और दोगह एक्स क्यूविक मे होगह चात्यों चाहिए एकु छा भने खरीफ क्रोप्स लाइड 2x और 3x3m3 of water चाहिएड चाहिए भने पसी रभी क्रोप्स लाइड जती पाने चाहिएड तेसको दूई गुना अथ्वा तीनगुना बेसी पाने खरीफ क्रोप्स लाइड चाहिएड चाहिएड लाइक cotton, sugar can यो यी crops यी दूइटी crops नहीं के उन्छा वने साल भरी नहीं कुपजने काम गर्शन वननाले बर्स भरी नहीं ये लाइक दूइटी सीजन चाहिए खरीब सीजन पनी चाहिए रबी सीजन पनी चाहिए रबर्स भरी नहीं पनी चाहिए cotton is a 8 month crop but sugar can which requires almost a year is called perennial crop cotton 8 month crop हो वननाले त्यों सोन देखी दियर हार्वेस्टिंग सम्हा आठ महिना जती हुन्छा फिल्ड मा रः sugar can चाहिए perennial crop हो because it grows throughout the year there is a short season between खरीफ और रभी सीजन इन दे मौन्स अफ मार्च टू जुलाई अब मार्च देखी जुलाई सम्हा मा एवड़ा सानो सीजन पने हुन्छा जसलाए हामिले जायद सीजन बनने गरेका चाहूं एवड़ा सानो सीजन हुन्छा त्यों सीजन मा चेहीं जायद crops हामिले रोपने गरेका चाहूं also these grow on irrigated lands so we do not have to wait for monsoons to grow दें पहले ने land हारू हामिले इरिगेशन त्यों करेश हाएगा हुन्छा तेस में पहले देखी पानी हुन्छा अनि ते भार इने अलाई चेहीं धेरेई पानी चाहिदेना मन्सून को पनी वेड हामिले राकनों परतेना जायद crops को लागी अब जायद को एक्जाम्पल हेडश होगाने pumpkin, cucumber, bitter guard, etc. अब हामिले अलाग-अला crop हरूग एक्जाम्पल पनी हेड़नेश हूँ next slide मा जूम अब crop types कथी types को corruption हामिले ते याँ हेडिम खरी crops थियो, रभी crops थियो plant that is cultivated or grown on a large scale in the land, the cultivation of the crops depends primarily on the weather and soil conditions of the locality here as far we know the main economy source of Nepal is agriculture Nepal एवडा क्रिशी प्रधान देश हो याँ हामिलाइधाश नेपाल ले population हेड़ने हो वहने करीब 80% population चें agriculture माँ dependent आपनो खाना रा आपनो पहिशा को लागी तेही बाट होने ले खाना पनी पावंशन र तेही खाना बेजे रहोने हले पहिशा पनी पावंशन र क्रॉप भने को की हो वहने इसलिस ने हले मद्याज लाइर्ज स्केल माँ फिल्ड माँ ग्रो गार्तू लार्ज स्केल माँ किना आव तक बाठ हिम्लाइपथा पैसाश पनी आउने आपको पनी उनको पनी तेही हो खुब अब तियो झौन्क ग्रो गर सा एमेली हरेक महिनां हरेक ग्रप से इन АMK मिल गर साएना की नगर साएबोड docs बल्सक्ता को बरिषाएक पॉनीटक पालिविलिटी को आपुझक घ्रडब को आंध को साएवा water required by irrigation based on season so number one based on irrigation requirements irrigation requirement बने को irrigation चाहिए हो की irrigation चाहिए ना तेस माधारी थामिसांगो दुटा क्रॉप शन एवटा wet crop और कोशा dry crop a wet crop is that which requires water by irrigation so तेस्टो crop जाला irrigation चाहिन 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 ना भई ना होने crops लाएने के वनिंचा बिना irrigation उने भी अगरो गोला होदेना such crops cannot grow without irrigation example rice wheat अब यी crops हरो लाई पानी ना भई ना उने पानी चाहिन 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 सा तेस्टो crop लाए आमिले के वने को weight crop तेस्टो करी और को सामरो dry crop dry crop is that which does not require water for irrigation तेस्ता क्रोप जस लाई पानी चाहिए देना ग्रोथ को लागी पानी दा चाहिए चाहिए इरिगेशन चाहिए देना it utilizes moisture in soil during monsoon अब बरसात को मसा माँ पानी परे केशा त्यो पानी बाटा स्वाइल ले क्रोप सरू ले moisture इस्ट्रेक्ट गर्जान गर्जान अब थोरे पानी ले पोगियो अब थोरे पानी ले पोगियो वने ता इरिगेशन गर राखना जरूरी चाहिए ना आमीले अब इसको एक्जांपल मा आमीले के बनना सक्षों ता millet बनना सक्षों अब सेकेंड मास आमरो based on season season मा धारी थामीशांगा अईले बखरे आमीले हे रेको सीजन मा थारी थामिसांगो तिंटा क्रॉप्स रभी क्रॉप्स खरीफ क्रॉप्स और चाइद क्रॉप्स रभी क्रॉप्स रभी क्रॉप्स रोप्स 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 रो For example wheat, tobacco, mustard, barley, potato, etc. Number B, Kharif Kharops Kharif Kharops are sown by the beginning of monsoon. Monsoon start kudha chahi hiropne garin cha and harvested in autumn. Autumn season mahan chahi hiropne garin cha. Autumn bane ko ava jahra chunne vela. Example maize, groundnut, rice, cotton, millet, etc. Isabai ke unta Kharif Kharif Kharopshan. Aba amas aamroh Jayat Kharops There is a short season between Kharif and Rabhi season. In the months of March to July. In general, Jayat crops are crops that grow in this season. Example pumpkin, cucumber, bitter gaurd, ok bitter gaurd. Gronvasa, bitter gaurd, etc. Aba eva daa season aonsha. Jn Kharif ra Rabhi season ko bishma aonsha. Kun mahinama taa March dhe ki July samba. Aba tyo season mahi kye hansha bane. Land paini dhekhi irrigated huncha. Sao pheri paani hai mile irrigation ka rakhno paardha hai na. Rha mansoon ko paani bheer gauri rakhno paardha hai na. Tyea hamile sansha na plant haru jayin. Rhohne gauri ka saon. Rha ti plant haru ko example aba hedhne baan ishi. Pumpkin, Cucumba, bitter gaurd, etc. Yaha paani aami saangga aba khayi ke kura mahi lhe net baata, Google baata ni extract goa reko yosha bhe. Hamile hai na saksao, Rabhi crops ko bare maa winter cropping season is known as Rabhi. Rabhi crops are sown in winter from October to December. The crops are harvested in summer from April to June. Kharif, wet summer cropping season known as Kharif. Kharif crops are grown with the onset of monsoon in June. The crops are harvested in September or October. Jayad crops. Dry summer cropping season is known as Jayad. Jayad is a short intervening cropping season between Rabhi and Kharif season. The crops are grown in summer months. Ava yahan aero. Rabhi crops ko lagi. Availability of precipitation during winter months due to western disturbances helps in the success of these crops. Wheat, barley, peas, gram and mustard are examples of crops growing in Rabhi season. These crops have high water requirement. Either by monsoon rain or by irrigation. These crops have high water requirement. Either by monsoon rain or by irrigation. So, every crops can be 2-3% of the crops. The crops can be 2-3% of the crops. For example, paddy, maize, joa, bajra, tur, moong, cotton, jute, groundnut and soybean are examples. They are irrigated crops. Pahili dekhine paani isma diye koan chha. Watermelon, muskmelon, cucumber, vegetables and photo crops are examples of crops growing in Jayad season. Pahili tehi kura shi yahan aava figure saai diye ko chha. Ok, Rabhi crops maa yahan aero yahan aero yahan saakshan wheat, barley, gram, peach, mustard or mustard kei kheet maa chayin. Dilwaale tulani yahan leye chayenge. Then here, Jayad summer prop, March, June, watermelon, muskmelon, cucumber, vegetables and photo crops. I am aero yahan figure paani aero saakshan. Pahili paani tehi kura shun. Aajay paani mahi liye photo bheete. Kharii crops, paddy, maize, bajra, joa, ravi crops, wheat, barley, peas, gram. Different sodio vane kharii crop ravi ko yahan vata aami liye lehma saakshan. And next video maa aava aami liye base period aani crop period ko baare maa heet nesho. Tiespa shari watering aero ko baare maa pani heet nesho. Yes video maa aetine. Manpare wane like gaun wala. Saathya arsa nga share gaun wala. And the most important thing is don't forget to subscribe my youtube channel. Thank you. Thank you. Thank you.